महापुरुषों प्यार से कहिए, धन निरंकार जी। सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। महापुरुषों, दास आपके श्री चरणों में आज शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज के मुखारबिंद से निकले अमूल्य पर वचन जो कि अवतार उपदेश नामक पुस्तक से है। अवतार उपदेश भाग टू आपके चरणों में इसी कामना याचना प्रार्थना के साथ समर्पित कर रहा है कि हे दीनदयाल सच्चे पातशाह सदगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज, हुजूर के विचारों को हम अपने जीवन में अपनाकर आपकी कृपा के पात्र बन पाएँ। यही याचना, यही कामना, यही प्रार्थना कि समस्त Nirankari परिवार और समस्त संसार इस पुस्तक में जो भी शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी ने दिशा निर्देश दिया है मानव मात्र के लिए, तो सभी इसका लाभ ले पाएँ और हम भी आपके बताए हुए आदेशों और उपदेशों पर चल करके अपना लोक सुखी और परलोक सुहेला बना पाएँ। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज के पावन प्रवचन, शनिवार दो मई उन्नीस सौ उनसठ, आशा महिला पाँच। गरम ही सुख बाहर फुन सुखा, हरि सिमरत सगल बिना से दुखा। सगल सुख जा तू चित आवे, सो नाम जपे जो जन तुध भावे। मनु तनु शीतल जप नाम तेरा, हरि हरि जपत ढहे दुख डेरा। हुकुम बूझे सोई परवानु, साचु सबद जा का सानू। गुण पूरे हरि नाम दृढ़ाइया, भनति नानक मेरे मन सुख पाइया। आदि ग्रंथ तीन सौ पचासी। हुजूर ने फरमाया, साध संगत जी, धन निरंकार जी, घर मही सुख बाहर फुन सूखा। साध संगत जी यहाँ कहते हैं कि जिस समय से मैं ईश्वर की ओर लगा हूँ, जब से मैंने ज्ञान प्राप्त किया है तथा मुझे पूर्ण सतगुरु मिला है, मैं उसी समय से सुखी हो गया हूँ। मैं घर में रहता हूँ तब भी सुखी हूँ, बाहर जाता हूँ तब भी सुखी हूँ। वाकई गुरुमुखों, इसके दोनों लोक संवर जाते हैं। यह अपनी हालत स्वयं बता रहा है कि मैं सोया रहूँ या बैठा रहूँ, सुखी ही रहता हूँ। साध संगत, इसके अंदर कोई बीमारी नहीं रही। हरि सिमरत सगल विनाशे दुखा। हरि का सिमरण करने से मेरे दुखों का नाश हो गया है। वाकई गुरुमुखों, यह हरि का नाम ऐसी औषधि है कि जो भी खाता है उसका दुख दूर हो जाता है। अतः अब आप भी अपनी ओर देखें, जिन्होंने यह औषधि खाई है उनका दुख दूर हो गया या नहीं। यदि हो गया है तो ठीक है, जिनका दुख दूर नहीं हुआ उनका दूर करना है। जैसे बहुत से लोगों को एक ही बीमारी लगी हुई हो, तथा जिनकी बीमारी दूर हो जाती है, उन्हें अस्पताल में से निकाल दिया जाता है। कहा जाता है कि ये अब ठीक हो गए हैं, उनको अब अस्पताल में रहने की आवश्यकता नहीं। परंतु जिनकी बीमारी ठीक नहीं होती, उनको अस्पताल में इलाज करने के लिए रखा जाता है। सगल सुख जा तू चित आवे। वाकई गुरुमुखों, जिस समय तू भाव निराकार प्रभु याद आए तो सभी सुख मेरे पास आ जाते हैं। जिसको अकाल पुरख याद आ जाए, उसे सभी सुख प्राप्त हो जाते हैं। यहाँ एक ही वस्तु है, यदि यह वस्तु प्राप्त नहीं की तो यह जीव दुखी है, यदि प्राप्त कर ली तो यह सुखी है। तो वाकई महापुरुषों, गुरुमुखों, इनका दुख दूर हो गया है तथा आवाज़ दी है कि हे गरीब निवाज, जिस समय तू याद आता है, घर बाहर जहाँ भी हो, उस समय खुशी होती है। साध संगत इसलिए जिना सास गिरास ना बिसरे, हरिनामा मनवंतु, धनु सी से नानुका पूरन सोई संतु। वे ही पूर्ण संत हैं जिनको किसी भी समय अकाल पुरख निराकार ना भूले। गुरुमुखों, हर समय हर घड़ी यह हमारे साथ है, बैठते चलते सोते भी यह साथ ही रहता है। किथे किथे दी से नाले, इसका ध्यान करना है, इसको किसी समय भुलाना नहीं। जो नहीं भुलाते वे बड़े भाग्य वाले हैं, उनके निकट कोई वस्तु नहीं आ सकती। वे सबसे महान लोग हैं, उनसे सभी वस्तुएं डरती हैं। जो निराकार से नहीं डरते उन पर सभी कष्ट हावी हो जाते हैं, वे भ्रम में पड़ जाते हैं। साध संगत प्रभु को याद रखा करो, कोई भी वस्तु तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकती। यह डरावनी व मारने वाली चीज़ें संसार के लिए हैं, आपको ये कुछ नहीं कह सकती, ये आपको स्पर्श भी नहीं कर सकती। परंतु एक शर्त है कि आप इस प्रभु को कभी नहीं भुलाओगे, सदैव याद रखना है। पुरातन संतों ने भी कहा है, नाल नारायण मेरे जमदूत नया वै नेरे। आप पर कोई उंगली नहीं उठा सकता, पर साथ यह समझने की आवश्यकता है कि आपने और कुछ नहीं करना। हर समय इस निराकार प्रभु को याद करना है। हर समय आपको यही याद रहे कि बाबा जी ने यह बात कही है कि यह निराकार है, यह आपके अंग संग है, रोम रोम में रमा हुआ है, इसलिए आपको कोई वस्तु प्रभावित नहीं कर सकती। इसलिए गुरुमुखों महापुरुषों, जो लोग ये वचन याद रखते हैं, वचन गुरु जो पूरे कहियो, मैं छींक गांठरी बांधा।
जिन्होंने यह वचन गांठ में बाँध लिया है, उनके नज़दीक कोई चीज़ नहीं आ सकती। आप यह कहा ही ना करो कि फला जगह हमने यह देखा या वह देखा, मुझे भय लगा आदि। आपको तो सांप, शेर आदि भी कुछ नहीं कह सकते। कोई भी भयानक चीज़ हो, आपने वही मंत्र पढ़ना है जो मैंने आपको बताया है। तू ही निरंकार, तू ही निरंकार, तू ही निरंकार का सुमिरन करना है। कोई मनुष्य के, कोई सिपाहियों के, कोई भूतों आदि के रूप धारण करके आपके समक्ष आएँगे, परंतु आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। ये सब आपकी परीक्षा के लिए होता है, क्योंकि यह निराकार देखता है कि यह मुझे भूलता है या नहीं। इसलिए गुरुमुखों, जो नहीं भूलते वही गुरुमुख हैं। इसलिए प्रभु को याद रखना है। ग्रंथों में भी यही लिखा है, सगल सुख जा तू चित आवे। ये संत जनों के कथन है कि हे मेरे निराकार, यदि तू याद रहे तो सभी ओर से सुख ही सुख है, पर यदि तू भूल जाए तो तू बिसरहि ता सबको लागू, चीत यावहि ता सेवा। भयानक से भयानक शक्ति भी आपकी सेवा करेगी। जैसे सांप जैसी विषैली शक्ति ने गुरु नानक जी को छाया की। ये ऐतिहासिक बातें आपको इसलिए बताई जाती हैं कि आप निर्भय हो जाएँ। आप प्रभु को जानने वाले हैं। ईश्वर भक्तों ने अपने आप पर इन सब का प्रयोग करके फिर आपको यह सब बताया है। ये व्यर्थ की बातें नहीं लिखी हुई हैं। ये तो संत जन अपना बयान दे रहे हैं कि जब तुम याद आते हो तो मैं सब ओर से सुखी हो जाता हूँ। सो नाम जपे जो जन तुध भावे। हे प्रभु, जो तुम्हें भा गया, अर्थात तेरे दर पर परवान हो गया है, उसने प्रभु का नाम जप लिया है। वह कभी भुलावे में नहीं आता। यदि आप उसे अच्छे लगे या वह आपको अच्छा लगा, फिर इसमें अंतर ही क्या रह गया। जैसे लोग कहा करते हैं, मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी। जो आत्मा प्रभु परमात्मा से मिली हुई है, वह सत चित आनंद स्वरूप हो गई है। संसार उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। संतों महापुरुषों, आप कभी भुलावे में ना आया करो। इस संसार में आपके बराबर कोई नहीं है। इस धरती के तख्ते पर संत महापुरुष सबसे ऊँचा माना जाता है। ऊ सब ते ऊँचा, सब ते सूचा, जाके हृदय बसिया भगवान। इसलिए आप हर समय निराकार को याद रखो, इससे अपना ध्यान कभी भी ना हटाओ। मनु तनु शीतल जप नाम तेरा। यहाँ संत जनों ने अपनी अवस्था का वर्णन किया है कि हे प्रभु, तेरा नाम जानकर मेरा तन और मेरा मन शीतल हो गया है। साध संगत शरीर भी तभी सुखी होता है जब इसमें निराकार रूपी प्रकाश आ जाता है, तब शरीर का रोम रोम सुखी हो जाता है। हरि हर जपत ढहे दुख डेरा। संत जन कहते हैं कि हरि का नाम सुमिरन करने से दुखों का डेरा नाश हो जाता है।
आओ संत जनों, यह सर्वव्यापी निराकार आपके साथ है। जब आपने इसको जान लिया तो दुखों का पहाड़ समाप्त हो गया, क्योंकि दुख एक अज्ञानता का, दूसरा अहम का, तीसरा जन्म मरण का लगा हुआ। परमात्मा को जान लें, ये सभी दुख दूर हो जाते हैं। ज्ञान मिलने से अज्ञानता चली जाती है, अहम का रोग भी चला जाता है और तन मन धन प्रभु का मान लेने से जन्म मरण का भय भी समाप्त हो जाता है। जैसे कहा है, ना कछु आईबो, ना कछु जाइबो, राम की दुहाई, ना किछु जन्मे, ना किछु मरे, आपन चलत आप ही करे। संत जनों का कथन है कि यह एक खेल है और यह सत्य भी है, अनेक हैं फिर एक है। अनेकता में आया था, फिर एकता में मिलकर शांत हो गया है। कहता है, मैं तो भूला हुआ था, फिर ज्ञान लेकर सही रास्ते पर आ गया हूँ। हे दातार, तू ही तू ही, मैं तो है ही नहीं। अतः संतों यहाँ पर यह बात कहते हैं, हुक्म बूझे सोई परवानु। हुक्म सतगुरु द्वारा दिया गया ज्ञान निराकार का ज्ञान है। हाकिम और हुक्म दो नहीं होते, जिसका हुक्म चलता है वही हाकिम कहलाता है। हुक्म हमारे पास आता है, हुक्म हम मानते हैं। गुरु का हुक्म निराकार का ज्ञान है, जो हमने मानना है। आप हुक्म निराकार, हाकिम गुरु, ये दो नहीं हो सकते। हाकिम से ही हुक्म है, यदि हुक्म है तो हाकिम अवश्य होगा। अतः इन दोनों में कोई अंतर नहीं है। यहाँ भी जिसने हुक्म मान लिया, वह भाड़े में आ गया, वह सतगुरु के दर पर परवान हो गया है। उसी का कथन है, जो तुध भावे साई भली कार, तू सदा सलामत निरंकार। जो इस पर चल पड़ता है कि हे दाता, तू जो करेगा वही होना है, तेरे हुक्म के बिना कुछ नहीं हो रहा, जो तू कर रहा है, मैंने तेरी आज्ञा में चलना है। वाकई गुरुमुखों, जो भाड़े में चलता है, उसी को हुक्म मानना कहते हैं, और हुक्म कोई अलग वस्तु नहीं। यहाँ भी इस प्रकार कहा है कि जीव जीव तेरा हुक्म तिवें होना। वाकई इस प्रकार जिन्होंने मान लिया है, वे कहते हैं कि जीव बुलावे त्यू नानक दास बोले। बल्कि यहाँ तक कह दिया है, काठ की पुतरी कहा करे, बपुरी खिलावन हारो जाने, जैसा भेख करावे बाजीगर वो तैसो ही साजू आने। इसी प्रकार अपने आप को काठ की पुतली बताया है कि मैं काठ की पुतली हूँ, मेरा मालिक जिस प्रकार नचा रहा है मैं उसी प्रकार नाच रही हूँ। साचु शब्द जाका निशानु, जिसका निशाना सत्य शब्द की ओर है। सत्य शब्द यही है, आदि सच जुगाद सच है भी सच, नानक होसी भी सच। जो आपको निरंकार बताया है कि यह है, यही सत्य शब्द है। वाकई गुरुमुखों इसी को कहा है, माई सत्य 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 हरि, सत्य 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 साधा, बचन गुरु जो पूरे कहियो, मैं छींक गाठड़ी बांधा। जो पूर्ण सदगुरु ने कहा है, इसी को सत्य मानना है, क्योंकि निराकार ही सत्य है और कोई वस्तु सत्य नहीं। जिसका निशाना सत्य है, उसे कोई भय नहीं। सचो उरे सब कौ ऊपर सच आचार। शेष संसार तो असत्य में ही खेलता है, परंतु सबसे ऊपर वे हैं जो सत्य से जुड़े हुए हैं। भाव जिसका लक्ष्य सत्य शब्द है, जिनका आचार्य ऊँचा है, अतः साध संगत खेल तो सब सत्य शब्द के लक्ष्य का ही है, क्योंकि संसार तो सब कुछ कर ही रहा है। जप भी करता है, तप भी करता है, पाठ पूजा भी करता है, तीर्थों में स्नान भी करता है, परंतु उसका बन कुछ नहीं रहा। गुरुमुखों, यह आपका लक्ष्य है, आप अपने लक्ष्य में ही बोल रहे हैं, हे प्रभु, हे निरंकार, हम तेरे हैं। गुरु पूरे हरिनाम दृढ़ाइया। कहने वाला कह रहा है कि मुझे समय का पूर्ण सदगुरु मिला है। जिस समय से इसने मुझे हरि नाम से जोड़ा है, मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं उसी समय से सुखी हो गया हूँ। तथा वाकई गुरुमुखों महापुरुषों, इसके ऊपर और कोई वस्तु नहीं। बाबा जी ने यहाँ कहा है, इसते ऊपर नहीं विचार, जाके मन बसिया निरंकार। तथा वाकई साध संगत, इससे ऊपर कोई विचार नहीं, इसके ऊपर कोई खेल नहीं। जो यहाँ पहुँच गए वे सबसे ऊँचे हैं। जो भी पहुँच जाएँ, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य, चाहे कोई भी हो, जिसने भी परमात्मा को जान लिया वह पार हो गया। साध संगत, यहाँ जाति, मजहब, वर्ग का सवाल नहीं। जिसने निराकार परमात्मा को जान लिया उसका बेड़ा पार हो गया और किसी का बेड़ा पार नहीं होगा। समस्त शास्त्र, वेद, ग्रंथ, पीर, पैगंबर, गुरु, संत, साधु सारे एक ही आवाज़ दे रहे हैं, कह रहे हैं कि जिस दिन से मुझे यह अंग संग निरंकार का ज्ञान हुआ है, मेरा मन उसी समय से सुखी हो गया है। यहाँ अपनी हालत बता रहा है। अतः वाकई गुरुमुखों, यदि आपने भी अंग संग परमात्मा को जान लिया है, आपको भी अंग संग नजर आ रहा है, तो फिर लिखने वाले में और आप में कोई भेद नहीं, एक ही बात है। यहाँ दोनों प्रकार के व्यक्तियों की हालत लिखी है। एक मनमुख लोग हैं जो मन के कहने पर चलते हैं, उनको परमात्मा का कोई पता नहीं, उनको मनमुख, साकत, मूढ़ कहा है।
तथा दूसरी ओर जिन्होंने परमात्मा को अंग संग जान लिया है तथा देख रहे हैं, उनको संत, साधु, गुरसिख, भक्त, महात्मा, महापुरुष कहा है। यहाँ कहने वाला ईश्वर भक्त कह रहा है, मुझे पूर्ण सदगुरु ने अंग संग निरंकार पर दृढ़ कर दिया है तथा उसी समय से मेरा मन सुखी हो गया है तथा आवाज़ दे रहा है कि अब मुझे कोई भुलावा नहीं रहा। अतः वाकई साध संगत मन मानना उसे कहते हैं कि जिस प्रकार मैंने जन्म मृत्यु में पड़ना है, मैं अज्ञानी हूँ, मुझे कुछ पता नहीं, मैं पापी हूँ, परंतु जो लोग सच्चे होते हैं, वे अपनी सत्य आवाज़ देते हैं, जो कुछ उनके हृदय में होता है, जो पावे भाणे बिच बसत सा निकले, किया कोई करे विचारा। जो वस्तु बर्तन में डाली हो वही निकलती है, जिन्होंने अपने हृदय में बैर विरोध को दृष्टि, निंदा चुगली भरी हुई है, उनके अंदर से भी यही कुछ निकलता है। तथा जिन्होंने संसार को मित्र बनाया है, संतों की संगत करते हैं, उनके अंदर से क्या निकलता है कि मेरे बहम, भ्रम, भुलावे सब दूर हो गए हैं। मैं परमात्मा से मिल गया हूँ, मेरा बेड़ा पार हो गया है। अब मेरे सिर पर आवागमन का चक्कर नहीं है। वाकई साध संगत जो सुखी हुआ है, उसी ने आवाज़ दी है। इसके बारे में लिखा है, जिनी नाम धियाइया गए मसकत घाल, नानक ते मुख उजले केती छूटी नाल। वे अपने साथ और बहुत से लोगों को छुड़ा कर ले गए। साध संगत जी, धन निरंकार जी। रविवार तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ। तुम दाते ठाकुर प्रितपालक, नाइक खसम हमारे, निमख निमख तुम ही प्रितपालहु, हम बारिक तुमरे धारे। जिहबा एक कवन गुण कहिए, बेसुमार बेअंत स्वामी, तेरे अंत न नहीं लहिए। कोटि पराध हमारे खंडहु, अनिक विधि समझावहु। हम अज्ञान अलप मति थोरी, तुम यापन बिरद रखावहु। तुम्हारी शरण तुम्हारी आशा, तुम ही सजन सुहेले। राखहु राखन हार दयाला, नानक घर के गोले। आदि ग्रंथ छः सौ चौहत्तर। शहंशाह जी ने फरमाया, सात संगत जी, धन निरंकार। तुम दाते ठाकुर प्रतिपालक, नाइक खसम हमारे। साध संगत जी, इसका भाव केवल इसके भेद को जानने वाले ही समझ सकते हैं। संसार तो केवल ब्रह्म ज्ञानी के विचारों को पढ़ने तक ही सीमित रखता है, परंतु निरंकार अकाल पुरुष को जानने वाले लोग तथा इसको जानने वाले महापुरुष ही केवल इन अनमोल शब्दों के भाव जानते हैं। आज संसार में जितने भी गुरु पीर इत्यादि बने हुए हैं, वे सर्वव्यापक निराकार को प्राप्त करने का केवल एक ही तरीका बताते हैं कि वेद ग्रंथों को खुद पढ़ा जाए तथा उनका गायन किया जाए, क्योंकि वे स्वयं ही इस गुप्त राज को नहीं जानते। इस शब्द में एक भक्त पूर्ण सतगुरु के चरणों में आकर सर्वव्यापी प्रभु के दर्शन करके विनती करता है कि हे शहंशाह, तू दाता है तथा सबका पालक है, संसार में एक तू ही मेरा मालक है। निमख निमख तुम ही प्रीत पालहु, हम बारिक तुम्हरे थारे। साध संगत जी, एक ज्ञानवान की दृष्टि ही सदगुरु को पहचान सकती है। सतगुरु नो वेखदा जेता जगत संसार, डिठे मुकत ना होवई, जिचरू शब्द न करे विचार। यहाँ गुरुमुख अपने सदगुरु से कह रहा है कि मैं तेरा एक छोटा सा बालक हूँ, क्षण क्षण तू मेरा रक्षक है। जैसे माता को बच्चे प्यारे होते हैं, वैसे ही प्रभु को भक्त। जिहवा एक कवन गुण कहिए। प्रेमी जन अपने सतगुरु के चरणों में प्रार्थना करता है कि मेरी छोटी सी जिहवा है, इसमें आपके गुण कहने की सामर्थ्य नहीं। जब मैं तेरी प्रशंसा करता हूँ, मेरी कथन की शक्ति मुझे कम अनुभव होती है। कबीर सात समंदर मस करहूँ, कलम करऊँ बन राय, वसुधा कागद जौ करऊँ, हरि जस लिखन न जाए। वास्तव में सत्य भी यही है, इसमें निरंकार सृजनहार की उपमा कठिन ही नहीं, असंभव भी है। बेसुमार बेअंत स्वामी, तेरे अंत न किन्हीं लहिए। समस्त सृष्टि का स्वामी ईश्वर है, जो बेसुमार है, बेअंत है, अगम है, भला इसकी उपमा कैसे की जा सकती है। कोटि पराध हमारे खंडहु, अनेक विधि समझाओ। संसार में केवल एक पूर्ण सदगुरु ही सभी के दोषों को क्षमा कर सकता है और ब्रह्म का ज्ञान करवा सकता है, क्योंकि इसका बिरद ही यह है। जो शरण यावे तिस कंठ लावे, इहु बिरद स्वामी सदा। जैसे गंदे से गंदा जल भी गंगा में मिलकर गंगा का रूप हो जाता है, ठीक इसी प्रकार कैसा भी कोई कुकर्मी जीव सतगुरु की शरण में आ जाए तो इस सर्वशक्तिमान अकाल पुरख निरंकार को जान लेता है। फिर उसके सभी अपराध ज्ञान रूपी अग्नि में जलकर राख हो जाते हैं, अज्ञानता का नाश हो जाता है। जैसे कहा है, ज्ञान अंजन गुरु दिया, अज्ञान अंधेरु विनाश, हरि कृपा ते संत भेटिया, नानक मन परगास। सतगुरु ही मन की अज्ञानता के अंधेरे को ज्ञान रूपी प्रकाश से नाश कर देता है। मन अज्ञान अलप मत थोरी, तुम यापन बिरद रखावहु। यहाँ भी संत जन कह रहे हैं कि हे मेरे सदगुरु, तेरी शरण में आने से पूर्व मैं अज्ञानता के कुएं में डूबा हुआ या कर्म, धर्म, पूजा पाठ, नेम, जप, तप, तीर्थ या स्नान में ही उलझा हुआ था और इन्हीं कर्म बंधनों को पूजा समझता था। अब यह समझ आ गई है, जैसे कि गुरबाणी में लिखा है, कर्म, धर्म, पाखंड जो दीसही, तीन जम उजागा ती लूटे। परंतु आपकी शरण में आकर इस बात की समझ आ गई कि जितने भी कर्म धर्म हैं, सभी झूठे पाखंड हैं, उनसे छुटकारा नहीं मिल सकता। जो जो कर्म कियो लालच लगी, तिह तिह आप बधाइयो। आज सारे संसार की हालत वर्णन नहीं की जा सकती कि किस प्रकार लोग पत्थरों आदि की पूजा करके अपने जन्म को सुधारने का प्रयत्न कर रहे हैं, जो कि असंभव है। संसार में जो भी ब्रह्मज्ञानी हुआ, उसने यही बात कही, साध के संग नहीं कछु घाल, दर्शन भेटत होत निहाल, साध के संग बुझे प्रभु नेरा, साध संग सब होत निबेरा। साध की संगत में किसी प्रकार की भी कमी नहीं है। प्रभु प्राप्ति के जिस महान कार्य के लिए यह आत्मा चिरकाल से भटक रही थी, वह साधु की संगत में जाते ही प्रभु की प्राप्ति कर लेती है। जैसे लिखा है, गुरु मिलिए हरि मेला होई। गुरु के मेल से ही प्रभु का मिलन हो सकता है। झूठी वस्तुओं की पूजा करने से ईश्वर प्राप्ति नहीं हो सकती। ज्ञानवान महापुरुष अपने सदगुरु के चरणों में प्रार्थना करता है, मुझे अपराधी को तूने अपनी गोद में बिठा लिया है। निराकार का ज्ञान देकर मेरे शुष्क जीवन में बसंत बहार जैसा परिवर्तन ला दिया है। मुझ जैसे अज्ञानी का जीवन सफल हो गया है। साध संगत जी, इस प्रेम के पथ पर केवल आप जैसे प्रेमी जन ही चल सकते हैं, क्योंकि वे इस अलौकिक भेद को जानते हैं तथा स्वयं को इन संत जनों के समक्ष कुछ भी नहीं समझते, सदा सेवक भाव ही रखते हैं। तुम्हारी शरण तुम्हारी आशा, तुम ही सजन सुहेले। संसार में प्रत्येक व्यक्ति अपने संबंधियों से सहायता की आशा रखता है। किसी को अपने धन पर अभिमान होता है, किसी को शक्ति का मान होता है, परंतु भक्त को केवल अपने सदगुरु के चरणों का ही सहारा होता है। वास्तव में सदगुरु के चरण भाग्यशाली को ही प्राप्त होते हैं। माई चरण गुरु मीठे, बड़े भाग्य देवे परमेश्वर, कोटि फला दर्शन गुरु ढीठे। संत जनों का मित्र केवल एक भगवान है। इन संतों को स्वामी की चरण धूलि का मान होता है। साध संगत जी, जिन्होंने भी अपने सदगुरु की दयालुता पर मान रखा है और सदगुरु की आज्ञा अनुसार जीवन व्यतीत किया है, सदगुरु के दरबार में ऐसे सेवकों के मुख उज्जवल हैं। भीलनी जो बेर या दिखाकर भी अपने राम की याद में रहती थी, समय आने पर उसके सदगुरु ने उसे प्रकट कर दिया। निर्धनता में रहकर बासी रोटी खाने वाला सुदामा जब भगवान के दरबार में गया, वहाँ भी प्रभु ने अपने भक्त के कच्चे चावलों को बड़े प्रेम से ग्रहण किया। उसके बदले सुदामा को सब कुछ मिल गया।
साध संगत प्रेमी जन अपने सदगुरु के प्रेम में संसार के बड़े से बड़े कष्ट सहन करने से भी नहीं घबराते। श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज जो उस समय के सदगुरु थे, उनको भी बहुत कष्ट सहन करने पड़े। उन्होंने इन कष्टों को हँसते हुए ईश्वर की आज्ञा समझकर सहन कर लिया, क्योंकि प्रेमी जन जानते हैं कि उनका सदगुरु जो कुछ भी करता है, उनको ऊँचा उठाने के लिए करता है। भक्तजनों का सहायक केवल सदगुरु होता है। भक्तजन इसकी शरण में अपने आप को सुखी समझते हैं। राखहु राखन हार दयाला, नानक घर के गोले। अंत में सेवक जन निरंकार या काल पुरुष के चरणों में यह कहकर चुप हो जाता है कि हे दाता, मैं तेरे द्वार का एक कुकर हूँ। आपने मुझ पर बड़ी दया की है कि मुझे इस मंडल में अपने प्यारे भक्तों के साथ बिठा दिया। साध संगत जी, प्रभु प्रेमी ही सतगुरु की शरण में आकर अंग संग रमे राम को जानकर उठते, बैठते, सोते, जागते हर समय तुही निरंकार का सुमिरन करते हैं। जैसे गुरबाणी में लिखा है, उठत बैठत सोवत धियाइए, मार्ग चलत हरे हरे गाइए। संत की निशानी भी यही होती है, जिना सास गिरास न बिसरे, हरिनामा मन मंतु, धन ते सेई नानका, पूरन सेई संत। साध संगत जी, संसार में केवल आप पूर्ण संत हैं। मुझे आप जैसे महापुरुष नौखंड पृथ्वी पर कहीं भी दिखाई नहीं देते, क्योंकि जिन मनुष्यों ने इस संसार में आकर पूर्ण सदगुरु को मिलकर इस सर्वशक्तिमान सर्वकला समर्थ प्रभु को अपने अंग संग जान लिया है और जो हर समय इसी की याद में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, उन जैसा भाग्यवान इस संसार में और कोई नहीं हो सकता। सात संगत जी, दया निरंकार जी। बुधवार 16 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ। कहा मन बिखिया शिवलप टाही, या जग मही को रहन न पावे, इक या वही इक जाई। काको तन धनु संपत्ति काकी, का शिव नेहु लगाई। जो से सो सगल बिना से जीव बादर की छाही। तजी अभिमानु शरण संतन गहु, मुक्त हो ही छिन माही। जन नानक भगवंत भजन बिन सुख सपनों भी नहीं। आदि ग्रंथ बारह सौ इकतीस। शहंशाह जी ने फरमाया, सात संगत जी, धन निरंकार। कहा, मन बिखिया शिव लपटाही। साध संगत जी, इन वचनों को ध्यान पूर्वक सुने। ये उन लोगों के वचन हैं जिनको हम कहते हैं कि इनमें और ईश्वर में कोई भेद नहीं है। यदि हम इन वचनों को सुनकर इन पर चलेंगे तो जो कुछ भी हम कर रहे हैं वह सब व्यर्थ है। जिस प्रकार कोई सरकार का सेवक हो तो सरकार उसे तनख्वाह देती है, क्योंकि वह सरकार की आज्ञा से कार्य करता है। यदि वह अपनी इच्छा से जो चाहे करे तो सरकार उसे दंड देती है।
इसी प्रकार साध संगत यह सच्ची सरकार है। इसके समक्ष हम प्रतिदिन सिर झुकाते हैं तथा कहते हैं कि सच्चा पातशाह है, अतः इसकी आज्ञा का पालन करो, जो कि हिंदू, सिख, ईसाई सबके लिए एक है। केवल सिखों की गुरबाणी नहीं है, इस प्रकार की भिन्नता तो संसार ने डाल दी है। समस्त भक्तों की रचनाएँ गीता, ग्रंथ, कुरान, अंजील, वेद, शास्त्र आदि संपूर्ण संसार के लिए हैं। जिस प्रकार धरती, पानी, अग्नि, वायु, सूर्य आदि समस्त संसार के लिए हैं, जो भी हुक्म आए सबने अपने लिए समझना है, दूसरों पर उसे नहीं लादना, क्योंकि दूसरों की निंदा में पड़कर हम स्वयं अपना जीवन गंवा लेते हैं। अतः इन कामों में नहीं पड़ना। यदि यह ईश्वरीय हुक्म कहता है कि आप दूसरों का भार उठाएं तो अवश्य उठाएं, परंतु यहाँ महापुरुषों ने कहा है, निंदा भली किसे की नाही, मनमुख मुगध करन्नी, मुँह काले तिन निंदका नरके घोर पवन्नी। यहाँ नवम पातशाही श्री गुरु तेग बहादुर जी का हुक्म आया है कि जो कुछ इन आँखों से दिखाई पड़ता है यह विष है, इस पर लुभायमान क्यों होता है? साध संगत विष में सभी वस्तुएं आ जाती हैं जो भी आप देखते हैं, यह घर बाहर, बेटी बेटे, माँ बाप इत्यादि। यदि परमात्मा को छोड़कर इन वस्तुओं से प्रीत कर ली तो सब तो विष है, और यदि परमात्मा को जान लिया तो ये सब आपके लिए अमृत हैं। इसलिए कहा है, बिचहु गर्भे निकल आइया, खसुम बिसार दुनी चित लाइया। जिस समय हम माता के गर्भ में थे, बिल्कुल तोरी की तरह लटके हुए थे, सिर नीचे और पांव ऊपर थे, उस समय हमारे पास कोई नहीं था।
जिनसे।
यह जीव बाहर आकर प्रीत कर बैठा है। इसलिए महापुरुषों ने स्थान स्थान पर यह बात लिख दी है। माता के उदर मही प्रतिपाल करे सो क्यों मनहु बिसारिये, मनहु किए बिसारिये एवड़ू दाता जी अगिन मही आहार पहुँचावे। ऐसे कठिन समय में एक निराकार प्रभु ही सहायता करता है तथा जिनको यह दृश्य याद आ जाए वह तो समझ जाते हैं, परंतु मूर्ख लोग बिल्कुल नहीं समझते, उन्हें फिर गर्भ में आना पड़ता है। अतः साध संगत हम इस भुलावे में आकर संसार के साथ प्रीत कर बैठे हैं। या जग मही को रहन न पावे, इक आवहि इक जाही। आपको पता ही है कि इस संसार में ना तो कोई पहले ही रहा है तथा ना किसी ने रहना है। यहाँ तो एक आता है और एक जाता है। संसार में हम एक यात्री की तरह हैं। यदि कोई यात्री कहीं एक रात्रि के लिए जाए तथा वहाँ झगड़ा इत्यादि करने लग जाए तो वह अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उसने तो यात्रियों की तरह रात्रि व्यतीत करके आगे चले जाना है। इसी प्रकार हम इस संसार में आए हैं, यहाँ एक निराकार प्रभु की शरण लेनी है। हमें अन्य कर्म कांड, जप तप, पाठ पूजा इत्यादि के झमेले में नहीं पड़ना। यदि हम इन झमेलों में पड़ गए तो फिर कष्ट होगा। अतः कहा है कि इस संसार में किसी ने नहीं रहना। काको तनु धन संपत काकी का शिव नेह लगाई। वहाँ भी वही बात है कि जैसे कि पहले भी कहा है, यह तन मन धन परमात्मा की वस्तुएँ हैं जिनको हम गले लगा बैठे हैं। साध संगत हमने प्रण किया था कि हे शहंशाह, तू हमें पैदा करके हमारा पालन पोषण करेगा, हमारी रक्षा करेगा, तो मैं पल पल तेरा सुमिरन करूँगा, तेरे ही नाम की आराधना करूँगा। परमात्मा तो अपने प्रण पर दृढ़ रहा, हमें अच्छा जन्म दिया, खाने पीने तथा पहनने के लिए भी दिया है। वैसे तो पशु भी खाते पीते हैं, परंतु उनमें और आप में बहुत अंतर है। उनकी सूरत तथा आपकी सूरत में बहुत अंतर है। अतः साध संगत परमात्मा ने जो हमसे प्रण किया था, उसके अनुसार हमें संपूर्ण सृष्टि का मालिक बना दिया, बल्कि मुखी अपियाओ बैठ कौ then, बैठे बिठाए ही हमारी सेवा होने लग गई है। जिस प्रकार बाबा जी ने कहा, रमैया के गुण चेति परानी, कवन मूल ते कवन दृष्टानी। जिन तू साज सुआर सिगारिया, गर्भ अगान मह जिन्ह उबारिया। बार व्यवस्था तुझहि प्यारे दूध, भरि जोबन भोजन सुख सूध। बिरधि भैया ऊपर साक सैन, मुखी अपियाऊ बैठ कौ then. इह निर्गुण गुण कछु न बूझे, बकस लेव तौ नानक सीझे। वाकई साध संगत यदि हम अपनी ओर से दृष्टि डालें तो शर्म आती है कि माता का रक्त तथा पिता के बिंदु से हम बने हैं। यह जीव इतना कृतघ्न है कि अपने किए हुए प्रण को भूल गया है। गुरुमुखों महापुरुषों, हर समय दया की भिक्षा ही मांगनी है। संसार सांसारिक पदार्थ जो विष के समान है माँगता है, परंतु हमें हाथ जोड़कर कृपा ही मांगनी है, क्योंकि यह निराकार एक कल्प वृक्ष है जो मुख से कहेंगे पूरा हो जाएगा। ये बातें मैं उन लोगों से कह रहा हूँ जिन्होंने ज्ञान की प्राप्ति की है, दूसरों से मेरा कोई प्रयोजन नहीं। ऐसा नहीं कि मुख से कोई दुर्वचन निकल जाए तथा बाद में दुख उठाना पड़े। यहाँ बाबा जी ने एक उदाहरण दिया कि कल्प वृक्ष के नीचे बैठा हुआ एक लड़का जो कि प्यासा था, उस समय उसने जो जो हृदय में इच्छा की वह पूरी होती गई। धन भी मिला, शादी भी हो गई, घर इत्यादि भी बन गया तथा वह वहीं रहने लगा। अंत में उसके हृदय में एक बुरा विचार आया कि यदि यहाँ पर एक शेर आ जाए और हमें खा जाए। वे कल्प वृक्ष के नीचे बैठे थे, अतः बात भी अवश्य पूरी होनी थी। परिणामतः शेर आ गया और उन्हें खा गया। साध संगत कल्प वृक्ष तो यह निराकार प्रभु ही है। जो जो चित वही साध जन सो सो लेता मान। जो भी इच्छाएँ हमारे मन में आती हैं वह पूरी हो जाती हैं। इसलिए अपने लाभ की ही बात सोचा करें, अपने बुरे की बात नहीं सोचनी। यदि आप कह दें कि मेरा बेड़ा गर्क हो जाए तो वह हो ही जाता है। नहीं साध संगत, यह काम नहीं करना, बल्कि जो भी आपके साथ हो हमेशा भले का ही आशीर्वाद दें।
मैं कई महापुरुषों को कहता हूँ, कई लोग बीमार को देखने के लिए जाते हैं और उसकी बीमारी दूर नहीं करते। वैसे संत जन समर्थ हैं, वे बीमारी को दूर करना चाहें तो दूर कर सकते हैं, परंतु वे दूर नहीं करते, बल्कि इसके विपरीत वह बीमारी को चिपका देते हैं। मैं उन्हें कहता हूँ कि गए तो आप भला करने थे, इसके विपरीत उस पर बोझ डाल आए हैं। क्योंकि यदि आप रोगी को देखने जाते हैं तो आपका उसके साथ बड़ा प्रेम होता है कि वह बहुत प्रेम वाला है। वहाँ जाकर यदि आप सभी एक ही बात रखें, जब वह बताए कि महाराज कुछ कष्ट है तो आप कहें कि कोई बात नहीं, सच्चा पातशाह रहमत करेगा, यह लो चरण धोकर पियो। चरणामृत यदि साथ ले जाते हैं और पिला देते हैं या कोई साधारण सी वस्तु खिला देते हैं तो यह कोई बड़ी बात नहीं होती, वह ठीक हो जाएगा। परंतु यदि आप जाकर यह कहते हैं कि ओहो, बीमारी तो बहुत खतरनाक है, किस डॉक्टर का इलाज किया है, यदि वह कहता है कि अमुक डॉक्टर का, तो आप कहते हैं कि नहीं, तथा किसी दूसरे डॉक्टर से दवा लेने की सलाह देते हैं, तो उसकी बीमारी और बढ़ जाती है। क्योंकि संतों के वचन पूर्ण तो अवश्य होने हैं, वह तो पहले ही बहुत पैसा खर्च कर चुका होता है और आप उसे दूसरा डॉक्टर बता देते हैं। अब यदि वह आपका कहना नहीं मानता तो वह ठीक नहीं हो सकता। यदि मान ले तो उसके पास इतना पैसा नहीं, अतः वह यह भी नहीं कर सकता। फिर कोई और महापुरुष जाते हैं, इसी प्रकार कुछ और सलाह देते हैं, तो फिर रोगी किस प्रकार ठीक हो। अतः मैं कहता हूँ कि सब डॉक्टर बनकर ना जाया करो, बल्कि वही कहा करें कि मेरा सच्चा पातशाह कृपा करेगा, संतों के चरण धोकर पियो, निराकार दातार ठीक करेगा। ईश्वर पर भरोसा करके मिट्टी भी खिला देते हैं तो वह ठीक हो जाएगा। जो भी कोई उसके पास जाए वह एक ही बात कहे तथा सबकी एक ही निगाह हो, दूसरे के दुख को बढ़ाए ना, बल्कि शुभ आशीर्वाद ही दें। यहाँ आवाज़ आई है कि यह तन मन धन संपत्ति किसकी है? निरंकार की है। यह केवल ज्ञानियों को ही पता है। संसार तो कहता है कि यह सब कुछ मेरा है, परंतु ज्ञानी कहते हैं कि यह सब कुछ निरंकार का ही है। जहाँ भी जाए सबके गुणों को ही देखें। जिस प्रकार आप कैप्टन साहब के घर जाते हैं, उनकी हर ऊपरी बात को छोड़ दें, परंतु जो आपसे प्यार करते हैं, आपको बिठाते हैं, और यदि कोई वचन आए तो कहते हैं यह सब आपकी कृपा है, यह सब निराकार की दया है। इन वचनों को आप अपने हृदय में बसा लें। यह बहुत ऊंची अवस्था है। यदि आप किसी दूसरे के घर जाते हैं तो वह कहता है कि मैंने बहुत सुंदर मकान बनाया है, मेरे पास सुंदर कार है, मेरे पास इतना धन है, परंतु ये सब गुरुमुख महापुरुष सब कुछ निरंकार की कृपा ही मानते हैं। नम्रता और प्रीति इसी को कहते हैं। जो दीसे सो सगल विनाशे, जीव बादर की छाही।
यहाँ कहते हैं कि जो कुछ इन आँखों से मैं देखता हूँ, यह सब नाशवान है। जिस प्रकार बादल की छाया होती है, वह कुछ देर भी ठहरती नहीं। अभी हम जिस वक्त मोटर में आ रहे थे तो रास्ते में चालीस बार छाया आई और चालीस बार धूप। देखकर हैरानी होती है कि बादल की छाया कभी आती है, कभी चली जाती है। यहाँ भी महापुरुष यही बात कह रहे हैं, तज अभिमान शरण संतन गहु, मुकुति हो छिन माही। साध संगत यह बात माननी है, जो कि मनुष्य मात्र के लिए कही गई है कि अभिमान छोड़कर संतों की शरण ले लो। मैं भी यह बात बार बार आपको कहा करता हूँ कि संतों के साथ बैर विरोध ना कर, संतों की चरण धूली बने, किसी भुलावे में ना पड़े, क्योंकि यह जो माया है, ऐसी माया प्रभु की तरनी कठन अपार, एक देव की सेव होई भवनिध उतरे पार। एक गुरुदेव की शरण आने से इस भवसागर से पार हो जाते हैं। गुरु आपके हृदय में प्यार भरता है तथा कहता है, जो दी से गुरु सिखड़ा तिस न्यू न्यू लागऊ पाई जीव, आखा बिरथा जीस की गुरु सजन देव मिलाई जीव, सोई दस उपदेशड़ा मेरा मनु अनत न काहू जाई जीव, इहु मनु तैकू देवसा मैं मारगु देहु बताई जीव, यूँ आइया दुरहूँ चल के मैं तकी तऊ सरड़ाई जीव। हे दाता, मैं तेरी शरण हूँ, मेरा मन अब और कहीं ना जाए। वाकई साथ संगत स्थान स्थान पर यही कहा है, संतन शिव मेरी लेवा, देवी संतन शिव व्यवहारा, धर्माराई अब कहा करेगो जो फाट्यो सगलो लेखा। संतों का दास ही बनना है, कभी भूल कर भी किसी संत की ओर उंगली नहीं उठानी। जिस प्रकार मैं एक उंगली आपकी ओर करूं तो चार उंगलियां स्वयं ही मेरी ओर आ जाएंगी। किसी संत की ओर यदि उंगली करोगे तो ये सब पाप हमारी ओर आ जाएंगे। हमने ये पाप अपने ऊपर नहीं लेने, हमने तो जो पाप अपराध पहले किए हैं वो माफ़ करवाने हैं, क्योंकि कोटि पराध साध संग मिटे, संत कृपा ते जगते छुटे। संतों की कृपा द्वारा ही यमों से छुटकारा मिलता है। साधु की संगत में आकर भी यदि कोई भुलावे में पड़ जाए तो अपना ही नुकसान करेगा, किसी का नहीं होगा। अतः यह भुलावा हृदय से निकाल दे। जब हम अपनी आंखें बंद कर लें तो अंधेरा हमारे लिए ही होगा, किसी अन्य के लिए नहीं। संसार भुलावे में पड़कर संस्थाओं, जातियों, मजहबों के पीछे लग जाता है कि अमुक व्यक्ति बड़ा बुद्धिमान है, हम उसके पीछे लग जाते हैं। बुद्धिमान कोई नहीं होता। इसलिए बाबा जी कहते हैं, छाड़ सगल सियाणपा साध शरणी आओ, पार ब्रह्म परमेश्वरो प्रभु के गुण गाओ। आप एक अकाल पुरख निराकार के गुण गाते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि अहंकार को छोड़कर संत महापुरुष की शरण में आओ।
एक क्षण में मुक्ति मिल जाएगी। अभी अपने हृदय में झाँक कर देखो कि आपको प्रभु मिलन में कितनी देर लगी है। मुक्ति काम समाप्त करने को कहते हैं। जैसे बरी करने वाला देर नहीं लगाता और दया करके छोड़ देता है, केवल उसे दो अक्षर लिखने पड़ते हैं कि इसे मुक्त कर दो। इसी प्रकार इस दर पर भी मनुष्य क्षण भर में मुक्त हो जाता है।
जन नानक भगवंत भजन बिनु सुख सपने भी नाही।
साध संगत मैंने यहाँ बताया कि कई लोग वाहे गुरु सतनाम कहने को भी भक्ति समझते हैं। इसी प्रकार तुही निरंकार कहते रहना या आँखें बंद करके बैठना या भक्ति नहीं है, केवल भुलावा मात्र है। भक्ति नौकरी को कहते हैं, जो संत जन सेवा करते हैं, संत जनों की कृपा दृष्टि ग्रहण करते हैं, वही भक्ति है। मुझे पूछा जाता है कि बाबा जी भक्ति कब करनी चाहिए, नाम किस समय जपना चाहिए? मैं कहता हूँ, समय तो मैंने कोई नहीं बताया। मैंने तो कहा है, उठत बैठत सोवत धियाइए, मार्ग चलत हरे हर गाइए। हमारा मार्ग यह कहता है, संसार के बड़े बड़े साधु महात्मा एवं गुरु समाधि लगानी, दसवें द्वार श्वास चढ़ाने आदि बताते हैं। संत जनों, निराकार ने इस सृष्टि की रचना करके हमें कष्ट में नहीं डाला। जैसे कहा है, नानक सतगुरु भेटिए, पूरी होवे जुगत, हसंदिया खिलंदिया पहनंदिया खावंदिया बिचे होवे मुकत। यह सरल ढंग है। मैंने भी आपको इसी ढंग से प्रभु भक्ति करनी बताई है। अंग संग निराकार प्रभु के दर्शन कराए हैं। इसको हृदय में बसाओ, इसी के लिए कहो, जैसे पुरातन संतों ने भी कहा है, एको जपी एको सालाही, एको सुमरि एको मन माही। एकस के गुण गाऊ अनंत, मन तन जाप एक भगवंत, एकहु एक एक हरि आपी, पूरन पूरी रहो प्रभु व्यापी, अनिक विस्तार एक ते भय, एक आराधि पराछत गए, मन तन अंतर एक प्रभु राता, गुरु प्रसाद नानक इक जाता। गुरु की कृपा से एक को जाना जाता है, आपने एक को जान लिया है, धरती के तख्ते पर आपसे ऊँचा कोई नहीं। यदि कोई आँखें बंद करके कहे कि मुझे कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा, उसका हम क्या कर सकते हैं? संत जनों, आपको ज्ञान रूपी नेत्र प्रदान करके बताया है कि यह दृष्टमान वस्तुएँ सब नाशवान हैं, सदा रहने वाला एक निराकार है, इसी का ध्यान करो। शेष सब कर्म धर्म छुड़वा दिए हैं। एक ही कर्म बताया है कि संतों की सेवा करो, चरण धूलि बनो व निराकार का सुमिरन करो। इन तीन को छोड़कर मैं अन्य कर्मों धर्मों को नहीं मानता। कई लोग दूसरों के खान पान पर ऐतराज करते हैं या उनके अपने मन की उपज है। प्रभु स्वामी की ऐसी आज्ञा नहीं, प्रभु जाने और उसका काम।
हम अपने स्वामित्व को क्यों बनाएँ? यदि स्वामी प्रभु छुट्टी दे रहा है तो हम प्रभु इच्छा के विपरीत फंसने का क्यों प्रयास करें? साध संगत छोटे मोटे दिमागों वाले अपनी बातें दूसरों पर थोपने का प्रयास करते हैं। उनकी हालत ऐसे ही है जैसे कि काठ की बिल्ली बनाकर यदि सामने रख दी जाए तो वह म्याऊं नहीं कर सकती। इसी प्रकार असक्त वस्तुओं में से शक्ति नहीं मिल सकती। गुरु किसी के बनाने से नहीं बन सकता, या तो ईश्वरीय वरदान होता है और निरंकार स्वयं ही गुरु रूप होकर अपने आप को प्रकट करता है। जैसे कहा है, जिसनो साहिब बड़ा करे सोई बड़ जानी, जे को औषधि रीस करे सो मूढ़ अजानी, जिस साहिब भावे तिसु बकस लय सो साहिब मन वाणी। मैंने वही आवाज़ देनी है जो सबके लिए एक है। किसी को पथभ्रष्ट नहीं करना। हमारी कमियों के कारण हमारे मन में अंतर आ जाता है और छोटे छोटे समूहों से संगतें बना लेते हैं। मैं कहता हूँ, संगत कई समूहों में करो, परंतु हुक्म आज्ञा एक का पालन करो। जो सतगुरु का हुक्म आए उसी पर चलो, तभी संगत सही है। अपने अपने विचारों से संगत मत चलाया करो। आपको कोई ऐसी आज्ञा नहीं दी गई। संगत करो, सभी मिलकर संगत करो, प्रेम पूर्वक निराकार का यश करो, संत जनों के चरण धोकर पियो, परंतु मनमत कभी ना करो। जो अपनी बुद्धि पर चलते हैं, अपने आप को गुरु से भी ऊपर मानते हैं, परंतु यह अहंग है, यह गिरावट है। आओ संत जनों, हमने अपने अहंग को मिटाना है, अपने आप को संत जनों के बच्चों का भी सेवक मानना है, अपने आप को कुछ नहीं समझना, अपनी बुद्धि को ऊंचा नहीं समझना। इस प्रकार का जीवन बिता कर देखो कि आपकी अवस्था में कितना अंतर आता है। प्रभु भक्ति के बिना कहीं भी सुख नहीं है। संत जनों, आप संत जनों के ही वचन पढ़ते हैं। ना को बैरी ना ही बिगाना, सगल संग हमको बनियाई। हमारा जीवन इसी प्रकार का होना चाहिए। मैं आपको जिस ओर ले जा रहा हूँ वह अवस्था बेगम अवस्था है, जिसके विषय में कहा है, बेगम पूरा शहर को नाऊं, दुख अंदोह नहीं तिह ठाऊं, कही रविदास खलास चमारा, जो हम शहरी सो मीतु हमारा। मैं भी आपको उसी नगर का निवासी बना रहा हूँ जहाँ पर सभी मित्र ही मित्र हैं, कोई शत्रु नहीं। आओ संत जनों, आपको निराकार का भक्त बनाया है। भूल कर भी संत जनों से द्वेष नहीं करना, क्योंकि लिखा है, संता नाल बैर कमावदे, दुष्टा नाल मोह पियार, आगे पीछे सुख नहीं, मर जमी है बारो बार। हम संसार को छोड़कर इस ओर आ गए हैं। साधु की संगति रहु, जौ की भूसी खाओ या संता की होई दासरी, येहु अचारा सिखूरी, सगल गुणा गुण ऊतमो, भरता दूर न पिखूरी, साई सुहाणी नानका जो भाणी करतारी। यहाँ भी यही बात कही है कि संत जनों के चरणों में ही सुख है और कहीं भी सुख नहीं। सात संगत जी, धन निरंकार जी।